हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Major Target पर। तो दोस्तों आज हम लोग लेके आए क्लास टेन के भौतिकी यानी कि फिजिक्स के अत्यंत ही काफ़ी महत्वपूर्ण तीस वीवीआई Objective Questions को देखेंगे। और दोस्तों ये तीस वीवीआई Objective Questions को कंसंट्रेट होकर याद कर लेते हैं ना, तो आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में इस वीडियो से आप लोग को पच्चीस नंबर मिलने वाला है। तो दोस्तों ये मेरा गारंटी है, अगर इस वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक बिना स्किप किए एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से याद कर लेते हैं ना, तो आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पच्चीस नंबर पक्का मिलने वाला है। दोस्तों इससे बाहर आपका एक भी प्रश्न नहीं रहेगा, इसी से सारा का सारा प्रश्न पूछा जाएगा। और दोस्तों ये भौतिकी का पूरा निचोड़ प्रश्न है। और दोस्तों ये तीस प्रश्न है ना आपके एन सी ई आर टी के न्यू पैटर्न पर आधारित है। तो फ्रेंड्स फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो आइए देखते हैं यहाँ पे आज का फर्स्ट प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पे प्रश्न ये कह रहा है कि वायुमंडल में किस रंग का प्रकीर्णन अधिक होता है। ऑप्शन ए है नीला और ऑप्शन बी है पीला और ऑप्शन सी है लाल और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है काला। तो दोस्तों वायुमंडल में जो है ना नीले रंग का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों यही वायुमंडल में नीले रंग के प्रकीर्णन के कारण आसमान का जो रंग होता है ना वो नीला प्रतीत होता है। साथ में इसे भी आप लोग याद रखिएगा क्योंकि वायुमंडल में नीले रंग का प्रकीर्णन सबसे ज़्यादा होती है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे दोनों प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखिएगा क्या करा है कि किसी विद्युत तार के सतत बंद पथ को क्या कहा जाता है। अति महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए है विद्युत परिपथ और ऑप्शन बी है विद्युत धारा और ऑप्शन सी है खुला परिपथ और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है शक्ति परिपथ। तो दोस्तों किसी भी विद्युत तार के सतत बंद परिपथ को जो है ना हम लोग क्या कहते हैं, विद्युत परिपथ या फिर इलेक्ट्रिक सर्किट कहते हैं। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे तीन नंबर प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पे क्या करा है कि सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय आकाश लाल दिखाई देता है क्यों? तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है वायुमंडलीय अपवर्तन या फिर वर्ण विक्षेपण और ऑप्शन सी है वायुमंडलीय प्रकीर्णन और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है प्रकाश के प्रकीर्णन। तो दोस्तों सूर्योदय एवं तथा सूर्यास्त के समय जो आकाश जो है ना लाल प्रतीत इसलिए होता है वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे चार नंबर प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखिएगा क्या करा है कि निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए किस लेंस का उपयोग किया जाता है। काफी महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए है उत्तल लेंस और ऑप्शन बी है अवतल लेंस और ऑप्शन सी है बेलनाकार लेंस और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है समतल लेंस। तो दोस्तों निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए जो है ना हम लोग अवतल लेंस से बने चश्मे का उपयोग करते हैं। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों दूर दृष्टि दोष को दूर करने के लिए जो है ना उत्तल लेंस से बने चश्मे का उपयोग करते हैं। साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो देखिए यहाँ पे पांचवें प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या करा है कि लेंस के क्षमता का एसआई मात्रक क्या होता है। काफी महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए है डायोप्टर और ऑप्शन बी है मीटर और ऑप्शन सी है फोकस और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है ए मीटर। तो दोस्तों लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक जो होता है ना डायोप्टर होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों हम लोग डायोप्टर को जो है ना डी से सूचित करते हैं, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। और दोस्तों लेंस की क्षमता का और भी एसआई मात्रक होता है, जैसे कि आपका प्रति मीटर हो गया, ठीक है, या फिर आपका मीटर इनवर्स हो गया। और दोस्तों ये डायोप्टर जो होता है ना लेंस की क्षमता का प्रचलित एसआई मात्रक होता है। तो दोस्तों अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं की है ना दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो देखिए यहाँ पे छह नंबर प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है कि विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है। ऑप्शन ए है कूलम्ब और ऑप्शन बी है जूल और ऑप्शन सी है ओम और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है वोल्ट। तो दोस्तों विद्युत आवेश यानी कि इलेक्ट्रिक चार्ज का जो एसआई यूनिट होता है ना कूलम्ब होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ऊर्जा का एसआई मात्रक जूल होता है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो देखिए यहाँ पे सात नंबर प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिएगा क्या कराए कि स्पष्ट देखने की न्यूनतम दूरी कितनी होती है। ऑप्शन ए तीस सेंटीमीटर और ऑप्शन बी है पच्चीस सेंटीमीटर और ऑप्शन सी है बारह सेंटीमीटर और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है अनंत। तो दोस्तों स्पष्ट देखने की जो न्यूनतम दूरी होती है ना पच्चीस सेंटीमीटर होती है, यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछे आते हैं कि स्पष्ट देखने की अधिकतम दूरी कितना होता है, अनंत होता है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो देखिए यहाँ पे आठ नंबर प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या करा है कि प्रतिबिंब की ऊंचाई तथा वस्तु की ऊंचाई के अनुपात को क्या कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ऑप्शन ए फोकस और ऑप्शन बी है ध्रुव और ऑप्शन सी है आवर्धन और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है वक्रता केंद्र। तो दोस्तों जब प्रतिबिंब की ऊंचाई को वस्तु की ऊंचाई से भाग किया जाता है, यानी कि इसका अनुपात, इसका रेशियो निकाला जाता है ना, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, आवर्धन कहेंगे। और दोस्तों ये आवर्धन जो होता है ना, यह एक मात्रक विहीन राशि है, यानी कि आवर्धन का कोई ऐसा ही मात्रक नहीं होता है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो देखिए यहाँ पे नौ नंबर प्रश्न भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्या करा है कि चुंबक के कितने ध्रुव होते हैं। ऑप्शन ए है दो और ऑप्शन बी है तीन और ऑप्शन सी है चार और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है पाँच। तो दोस्तों चुंबक के जो है ना मुख्य दो ध्रुव होते हैं, एक होता है आपका नॉर्थ पोल और एक होता है आपका साउथ पोल, यानी कि उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव। साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो देखिए यहाँ पे दस नंबर प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या करा है कि आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और हंड्रेड परसेंट आने की संभावना है, इसलिए एक एक क्वेश्चन को आपको कह रहे हैं ना कि एक एक क्वेश्चन को कंसंट्रेट होकर याद कर लेना है। तो देखिए ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है वायुमंडलीय अपवर्तन या फिर वर्ण विक्षेपण और ऑप्शन सी है प्रकाश का परावर्तन और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है प्रकाश के प्रकीर्णन। तो दोस्तों आकाश का रंग जो नीला प्रतीत होता है ना, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण प्रतीत होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये नीले रंग का प्रकीर्णन जो होता है ना सबसे ज्यादा होता है, सबसे अधिक होता है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। तो दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं की है ना दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो देखिए यहाँ पे ग्यारह नंबर प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्या करा है कि प्रिज्म का अपवर्तन कोण कितने डिग्री का होता है? काफी महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए तीस डिग्री और ऑप्शन बी है साठ डिग्री और ऑप्शन सी है पैंतालीस डिग्री और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है नब्बे डिग्री। तो दोस्तों प्रिज्म का जो अपवर्तन कोण होता है ना साठ डिग्री का होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे बारह नंबर प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पे क्या करा है कि विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफी बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा जा चुका है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया वाट या फिर वाट घंटा और ऑप्शन सी यूनिट और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है ओम। तो दोस्तों जो इलेक्ट्रिक पावर होता है ना, इसका जो एसआई यूनिट होता है ना वाट होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो देखिए यहाँ पे तेरह नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का खोज किसने किया था, काफी महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए है न्यूटन और ऑप्शन बी में आपका दिया हुआ ओस्टेंड और ऑप्शन सी है मैक्सवेल और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है ओम। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को बतलाना है कि विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का जो खोज किया था ना किसने किए थे, ओस्टेंड ने किए थे, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो देखिए यहाँ पे चौदह नंबर प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्या करा है कि विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को किस रूप में बदलता है, काफी महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए है यांत्रिक ऊर्जा में और ऑप्शन बी है रासायनिक ऊर्जा में और ऑप्शन सी है ध्वनि ऊर्जा में और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ प्रकाश ऊर्जा में। तो दोस्तों विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को जो है ना यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो देखिए यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्या करा है कि कि चुंबकीय क्षेत्र रेखा किस ध्रुव से निकलता है, ऑप्शन ए उत्तरी ध्रुव से या फिर दक्षिण ध्रुव से और ऑप्शन सी किसी भी ध्रुव से निकल सकती है और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो चुंबकीय क्षेत्र रेखा होता है ना, इसमें जो ध्रुव निकलता है ना उत्तरी ध्रुव से निकल करके दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चुंबकीय क्षेत्र रेखा किस ध्रुव से निकलता है, उत्तरी ध्रुव से निकलता है और आपका साउथ पोल में जो है ना प्रवेश करती है, यानी कि दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो देखिए यहाँ पे सोलह नंबर प्रश्न में मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्या करा है कि बायोगैस का मुख्य अवयव क्या होता है, ऑप्शन ए है ब्यूटेन और ऑप्शन बी है प्रोपेन और ऑप्शन सी है मीथेन और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है कार्बन डाइऑक्साइड। काफी महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे आप लोग बतलाना है कि बायोगैस का जो मुख्य अवयव होता है ना वो आपका क्या होता है, ब्यूटेन होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न क्या कराए कि किस गैस का उपयोग खाना बनाने में नहीं किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न, ऑप्शन ए है एलपीजी और ऑप्शन बी है गोबर गैस और ऑप्शन सी है सीएनजी और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता होगा, जो हम लोग खाना बनाने के लिए जो उपयोग करते हैं ना, एलपीजी गैस का उपयोग करते हैं, बायोगैस का भी उपयोग करते हैं, ठीक है, ये दोनों गैस का उपयोग करते हैं। लेकिन ये सीएनजी गैस एक ऐसा गैस होता है, इसका उपयोग जो है ना हम लोग वाहनों के ईंधन के रूप में करते हैं, ठीक है। और दोस्तों एक प्रश्न ये पूछा जाते हैं कि एलपीजी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो दोस्तों एलपीजी का जो फुल फॉर्म होता है ना, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होता है। और दोस्तों सीएनजी का जो विस्तार होता है ना, फुल फॉर्म क्या होता है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस होता है। साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अठारह नंबर प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट, देखिएगा क्या कराए कि पवनों का देश किसे कहते हैं। Most important option A Bharat या फिर अमेरिका और ऑप्शन सी है डेनमार्क और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है पाकिस्तान। तो दोस्तों पवनों का देश जो है ना हम लोग डेनमार्क को कहते हैं। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे उन्नीस नंबर प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पे क्या कराए कि नाभिक की ऊर्जा किससे प्राप्त होती है, काफी महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए है हीलियम या ऑप्शन बी है क्रोमियम और ऑप्शन सी है यूरेनियम और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है एल्यूमिनियम। तो दोस्तों नाभिक की ऊर्जा जो है ना यूरेनियम से प्राप्त होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे बीस नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या कराए कि मानव नेत्र के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ रेटिना या फिर आइरिस और ऑप्शन सी है नेत्र गोलक और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ कॉर्निया। तो दोस्तों मानव नेत्र के जिस भाग पर प्रतिबिंब बनता है ना उसे हम लोग रेटिना या फिर दृष्टि पटल कहते हैं, इसे आप लोग को याद रखना है। और दोस्तों मानव नेत्र में जो किसी भी वस्तु का जो प्रतिबिंब बनता है ना वास्तविक उल्टा और वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। तो दोस्तों वीडियो को आप लाइक नहीं किए हैं ना दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। और दोस्तों हमारे चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि जब भी लाइव क्लास हो ना तो आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए और जो है ना आप लोग लाइव क्लास करके आप बोर्ड परीक्षा में अच्छे से अच्छे मार्क्स को अचीव कर सकते हैं। इसलिए क्वेश्चन को कंसंट्रेट होकर याद कर लेना है। और दोस्तों ये तीस परसेंट को अच्छी तरह से याद कर लेते हैं ना तो आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में इस वीडियो से हंड्रेड परसेंट ये मेरा गारंटी है कि पंद्रह नंबर पक्का मिलने वाला है। इसलिए क्वेश्चन को कंसंट्रेट होकर याद कर लीजिएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पे क्या करा है कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए कौन सा गैस उत्तरदायी है। Most important option A oxygen और ऑप्शन बी है कार्बन डाइऑक्साइड और ऑप्शन सी है नाइट्रोजन और ऑप्शन डी है हीलियम। तो दोस्तों ग्लोबल वार्मिंग के लिए जो उत्तरदायी गैस होता है ना कार्बन डाइऑक्साइड गैस होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों वायुमंडल में जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस की जो मात्रा होता है ना लगभग जीरो पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत होता है। और दोस्तों वायुमंडल में जो ऑक्सीजन गैस की मात्रा होता है ना इक्कीस प्रतिशत होता है। और दोस्तों नाइट्रोजन गैस की मात्रा जो होता है ना सबसे ज्यादा होता है अठहत्तर प्रतिशत होता है। साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। एक एक क्वेश्चन को जो है ना आप लोग को कंसंट्रेट होकर याद करते हुए चलना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न।
तो देखिए यहाँ पे 22 नंबर प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है कि किसका उसमें मान सबसे ज़्यादा होता है। ऑप्शन ए है गोबर गैस का, और ऑप्शन बी है लकड़ी का, और ऑप्शन सी एलपीजी का, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है किरोसिन का। तो दोस्तों आप लोगों को पता होगा जो एलपीजी होता है ना, इसका उसमें मान क्या होता है, सबसे अधिक होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो देखिए यहाँ पे तेईस नंबर प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है कि सीएनजी का विस्तृत नाम क्या होता है। काफी महत्वपूर्ण ऑप्शन है द्रवित पेट्रोलियम गैस, और ऑप्शन बी में है संपीड़ित प्राकृतिक गैस, और ऑप्शन सी है दोनों, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों सीएनजी का जो विस्तृत नाम होता है ना संपीड़ित प्राकृतिक गैस होता है। और दोस्तों एक प्रश्न ये पूछा जाता है कि एलपीजी का विस्तृत नाम क्या होता है, तो द्रवित पेट्रोलियम गैस होता है। साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो देखिए यहाँ पे 24 नंबर प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है कि प्रकाश किसका रूप है। मोस्ट इंपोर्टेंट ऑप्शन ए धारा का, और ऑप्शन बी ऊर्जा का, और ऑप्शन सी शक्ति का, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये प्रकाश जो होता है ना ऊर्जा का एक रूप होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न ये पूछा जाता है कि प्रकाश गमन करती है, तो दोस्तों प्रकाश जो है ना हमेशा सीधी रेखा में गमन करती है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो देखिए यहाँ पे 25 नंबर प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट क्या कराए कि जिस वस्तु का अपना प्रकाश होता है उसे क्या कहते हैं। ऑप्शन ए है अदीप्त, और ऑप्शन बी है प्रदीप्त, और ऑप्शन सी है दोनों, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जिस भी वस्तु का प्रकाश स्वयं होता है, यानी कि जो प्रकाश स्वयं उत्सर्जित करता है ना, उसको हम लोग क्या कहेंगे, प्रदीप्त वस्तु कहेंगे। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों जिस भी वस्तु का अपना प्रकाश नहीं होता है ना, यानी कि जो प्रकाश स्वयं उत्सर्जित नहीं करता है ना, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, अदीप्त वस्तु कहेंगे। साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। तो दोस्तों अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं ना दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट। देखिएगा क्या करा कि मोटर गाड़ी के साइड मिरर में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ऑप्शन ए है उत्तल दर्पण का, या फिर अवतल दर्पण का, और ऑप्शन सी है समतल दर्पण का, और ऑप्शन डी है उभयोत्तल दर्पण का। तो दोस्तों मोटर गाड़ी के साइड मिरर के रूप में जो है ना हम लोग उत्तल दर्पण का उपयोग करते हैं। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। और दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि मोटर गाड़ी के हेडलाइट के रूप में किस दर्पण का उपयोग किया जाता है, तो अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे सत्ताईस नंबर प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट। देखिएगा क्या करा है कि परिपथ की सुरक्षा के लिए किस युक्ति का प्रयोग किया जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है विद्युत फ्यूज, और ऑप्शन बी है एमीटर, और ऑप्शन सी है वोल्ट मीटर, ऑप्शन डी में आपका दिया प्रतिरोध। तो दोस्तों परिपथ की सुरक्षा के लिए जो है ना हम लोग किसका उपयोग करते हैं, विद्युत फ्यूज का उपयोग करते हैं। यहाँ पे विद्युत फ्यूज होगा। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न को देख रहे हैं, प्लीज वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखिएगा।
और दोस्तों विद्युत फ्यूज जो है ना विद्युत धारा के उसमें प्रभाव पर कार्य करता है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे 28 नंबर प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्या करा है कि परमाणु के नाभिक में उपस्थित होते हैं। ऑप्शन ए में आपका दिया प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और ऑप्शन बी इलेक्ट्रॉन, और ऑप्शन सी प्रोटॉन, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों परमाणु के नाभिक में जो है ना प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों उपस्थित होते हैं। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों प्रोटॉन पर जो आवेश होता है ना धन आवेश होता है, और दोस्तों न्यूट्रॉन पर जो है ना कोई आवेश नहीं होता है, ये जो होता है ना आवेशहीन होता है। और दोस्तों ये इलेक्ट्रॉन जो होता है ना इसमें आपका ऋण आवेश होता है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे उनतीस नंबर प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट देखिएगा क्या करा है कि प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है, काफी महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए है ओम या फिर ओम मीटर, और ऑप्शन सी है वोल्ट, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है एम्पियर। तो दोस्तों प्रतिरोध का जो एसआई मात्रक होता है ना ओम होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न ये पूछे जाते हैं कि प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक क्या होता है, तो ओम मीटर होता है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे आज का लास्ट और अंतिम प्रश्न जो मोस्ट इंपोर्टेंट है, देखिएगा क्या करा है कि जूल प्रति कूलाम किसके बराबर होता है, काफी महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए है ओम के, और ऑप्शन बी है वोल्ट के, और ऑप्शन सी है एम्पियर के, और ऑप्शन डी में आपका है वाट के। तो दोस्तों जूल प्रति कूलाम जो है ना ये वोल्ट के बराबर होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये वोल्ट किसका ऐसा मात्रक होता है, विद्युत विभव या विभवांतर का ऐसा मात्रक वोल्ट होता है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग काफी महत्वपूर्ण तीस इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेटिव क्वेश्चंस को देख चुके हैं। और दोस्तों ये जो तीस ऑब्जर्वेटिव प्रश्न है ना आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। अगर ये तीस ऑब्जर्वेटिव प्रश्न को कंसंट्रेट होकर याद कर लेते हैं ना तो आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में इस वीडियो से आप लोग को जो है ना पंद्रह नंबर हंड्रेड परसेंट मिलने वाला है, इसलिए क्वेश्चन को कंसंट्रेट होकर याद कर लीजिएगा। और दोस्तों आप लोग साथ में कमेंट करके बताइएगा कि ये तीस प्रश्न में से पहले से आप लोग को कितना प्रश्न याद था। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे आज का होमवर्क प्रश्न जो स्पेशली आपके लिए तैयार किया गया है। देखिए यहाँ पे कि इंद्रधनुष में सबसे अंदर कौन सा रंग दिखाई देता है, ऑप्शन ए है लाल, और ऑप्शन बी है बैंगनी, और ऑप्शन सी है नीला, और ऑप्शन डी में आपका दिया पीला। तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा जो है ना आप लोग हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, और साथ में भी बताइएगा कि ये तीस प्रश्न में से पहले से आप लोग को कितना प्रश्न याद था। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं की है ना दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों में एक बार जरूर शेयर कीजिए। दोस्तों फिर मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो।